हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई यूटूब चैनल तो कैसे हैं आप लोग अच्छे ही होंगे तो अभी सुबह के करीब साड़े ग्यारह हो रहे हैं और आज मेरी व्लोगिंग काफी लेट से श्टार्ट हो रही है क्योंकि परसों रात से ही मुझे भूत भेंकर बुख सही है कल के हिसाब से उतना ज्यादा बुखार नहीं है ममी की भी तवित खराबी है पापा और भाई तो अपने काम पे जा रखे हैं और ममी कल से लगी हुई है सारे काम अकेले करने पर तो मुझे थोड़ा बेका लग रहा था अभी मेरी तवित थोड़ा सही थी तो मैंने स गोसाला तक इस चोटी सी पानी की बाड़ी को ले जाने मैं भी मुझे पता नहीं कितनी बार बैठना पड़ रहा है आज और कल से दवाई खाका के मेरे मूँ का पूरा स्वादी बिगड़ गया आज पहाड़ों का मौसम काफी खराब हो गया है बारिस ही लग रही है कल रात से लग रही थी बारिस और ठंडा भी बहुत जादा हो गया जुकाम लगने की वज़े से मेरे कान भी बंद हो गया है और मुझे लग रहा कि मैं पता नहीं कितने धीरे से बोल रही हूँ अभी इस पानी की बाल्टी को गोसाला तक बड़ी मुश्किल से लेके आ गई हूँ और ममी ने यहाँ पर इतना घास निकाल के रख दिया और कुछ घास यहाँ पर काट के रखा हुआ है तो अब इस घास को इखटा कर लेती हूँ एक बार वैसे उतनी ताकत तो नहीं आ रही है लेकिन करना तो पड़ेगा ही ममी भी कप तक करेगी अकेले यहाँ पर इस घास को रोठे में भी लेके आ गई हूँ और यहाँ पर देखिए यह जो हमारे केले का पेड़ है यह पूरा जुग गया है अगर थोड़ा हवा चलेगी तो साइट तूट भी सकता है अभी देखिए सामने वाली पहाड़ी पर पूरी बर्फ बारी हो रही है और इस साइट तो पूरी बर्फ पड़ चुकी है अगर दो तीन दिन तक ऐसे ही मौसम रहा तो काफी नीचे तक बर्फ आ सकती है बर्फ आत के टाइम पर ये सूकी घास सबसे ज़्यादा काम आती है इसको हरी घास के साथ मिक्स करके दे देते हैं तो गोसाला का काम भी निपड़ चुका है और सामने वाली पहाड़ी से बारिस भी आ रही है तो जब तक बारिस यहाँ आती है उससे पहले हम जल्दी जल्दी घर चले जाते हैं आज तो मैं गोसाला पानी लाते टाइम यही सोच रही थी अगर लंगूर पीछे दोड़ा न तो मेरे तो आज भागने की तो बिल्कुल भी फुरसाती है तो जब तक ममी धारे में पानी के टिबे भड़ती है तब तक मैं यहाँ नीचे से थोड़ा हरी सब्जी निकाल देती हूँ इस बार यहाँ पे भी हमारी काफी ज्यादा राई हुई लेकिन कोई फाइदा नहीं है यह जो लंगूर है यह राई भी खा रहे हैं पता नहीं कैसे पहले तो कभी राई नहीं खाते थे और आप तो उनको कुछ खाने के लिए नहीं मिल रहा होगा तो वो पेड़ के पत्त कर रहे हैं तो यहां पर इतनी राई भी निकाल दी है अब इसको धारे में दोते हैं अच्छी तरह से अब घर में आ गए हैं तो अब करते हैं लंच बनाने की तैयारी और कल से ना खाने पर बिल्कुल भी स्वाद नहीं आ रहा है अब बारिस है तो पक्चियों के लिए थोड़ा बहुत चावल भी डाल देते हैं घर के आंगन में वो भी कहां जाएंगी इस बारिस के मौसम में अभी शाम के पांच बच चुके हैं और आज मौसम दिन भर पूरा गड़ड़ी रह अभी भी हलकी हलकी बूंदा बांदी होए जारी है और इस टाइम हमारा जो काम है वो है पानी सारने का तो एक बार हम फटापट से धारा जाके पानी लेके आते हैं अभी तो मेरी तब्बे थोड़ा बहुत सही हो गई है और चाए ना बुखार आए चाए मौसम खराब हो चाए कुछ भी हो जाए यह काम तो कभी छूटने वाला नहीं है यह काम तो करना ही पड़ेगा आज मेरे बिल्कुल भी फूर्सत नहीं है बड़े डब्बे पानी ले जाने के लिए तो आज मैं छोटा डब्बा ले जाओंगी पानी का अभी धारा से पानी लाने का काम भी निपट चुका है और अब मैं चूले में आग जला देती हूं क्योंकि शाम को हम ज़्याद तर रोटी चूले में ही बनाते हैं और ये जो लकडिया है ना कल रात को बारिस होने की वज़े से पूरी गिली हो गई पहाड़ों में सर्दियों के टाइम पे बारिस के मौसम में ऐसी मोटी मोटी लकडिया चूले में लगा देते हैं इससे ना आग बार-बार जलाने की जुरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि जो मोटी लकडिया होती है उस पे आग देर तक रहती है तो मैं भी एक मोटी लकडिया ले जाऊंगी चूले में जलाने के लिए अभी मैंने यहाँ पे आग बड़ी मुश्किल से जलाई और वो भी ढंग से नहीं जली क्योंकि लकडिया इतनी गीली हो रखी है कि वो आग को पकड़ी नहीं पारी थी और अभी यहाँ पे ममी ने गर्मा गर्म चाई भी दे दी है तो इन खुबसूरत पहाडों के बीच में चाई का आनन लेते हैं एक वार ठंड में चाई पीने का मजाई कुछ और होता है और यह ठंड सिर्फ आजी तक नहीं है वेधर मैं दिखा रहा था कि कल परस्तों भी सायत बारिस हो सकती है और बारिस के मौसम में सबसे जाला दिक्कत पहाडों में उन महिलाओं को होती है जिनकी गाई भीहंस रखी रहती है क्योंकि उनको घास के लिए भी जाना ही पढ़ता है पानी भी ले जाना ही पड़ता है तो बहुत दिकत होती है उनको तो चलिए फ्रेंट्स आज की इस वीडियो को यहीं पर क्लोस करते हैं उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए कमेंड कीजिए और अपने दोस्तो आई वीडियो में तब तक ये लिए जय देभू में उत्रा खंड